36 गढ़ में परिसिमन को लेकर कॉंग्रेस पार्शदों की बैठक बुलाई गई जहां महापौर अजास धेबर की अज्यक्ष्टर में बैठक होई है बैठक में सब ही कॉंग्रेस सी पार्शद मौजूत रही है। कॉंग्रेस पार्शदों का सरकार पर आरोप की परिसीमन पर राजिनिती करने का आरोप लगा रही है 36 गट में वाड परिसीमन पर रोक पूर्व मंत्री शिप डेहरिया का बीजेपी पर निशाना बीजेपी कर ही परिसीमन पर सियासत अपने लोगों को पादा पहुचाना चाहती है बीजेपी अपने लोगों को पादा पहुचाने के लिए वाड़ो में उनका इसाब से परिसीमन किया जा रहा था जो निहायती गलब था क्योंकि परिसीमन जो है हर पांस साल में नहीं होते हैं जिस तरह जनगना दस साल में होता है वह ऐसी परिसीमन भी जनगना के अधार पर होता है लेकिन भारती जनता पार्टी इस बात को राजनिती से जोड़ कर देख रही थी अपने लोगों को लाप के अधार पर परिसीमन कराया था कॉंग्रेस ने निकाय में अध्यक्ष और महापौर की प्रक्रिया को भी बदल दिया परिसीमन पर हाई कोड के रोक लगने पर केदार गुप्ता ने कहा कि शासन और प्रिशासन मिलकर इसका हल धूलेगा 2011 की जर्णगर्णा के इसाब से 2014 में परिसीमन हो चुका था पर जब भुपेज बखेल की कॉंग्रेस की सरकार आई तो अपने फायदे के लिए राजरितिक लाब के लिए छेत्रवाद और जातिवाद के आधार पर फिर से परिसीमन कर दिया और खाली परिसीमन वो बहुमत के आधार पर खरीदी बिक्री के आधार पर अध्यक्षा महापौर का चुनाओ का अधिकार दे दिया तो निश्चित रूप से इससे युक्ति-yुक्त कारण दिखाई पड़ता है कि फिर से इसका परिसीमन होना चाहिए और मानिया हाई कोट ने इस पर रोग लगाई है साशन प्रसाशन अपना पक्ष रखेगा और आगरह करेगा कि यह परिसीमन पहले छेत्रवाद जाती बात के हिसाब से है राजनिती के लाप से कॉंग्रेस ने किया है इसलिए इसका युक्ति करन करने के लिए फिर से इसका परिसीमन आवश्च्छ है और से दिरू करेंगे जादा जानगरी के साथ समधता आकाश जोड़ गया काश बाड़ परिसीमन को इकप सियासा थोरी एक तरफ जहां विपक्ष दलों को निशाना साधा जा रहा है तो मैं कॉंग्रेस का कहना है कि जाती गत परिसीमन कराय जाने का आरूप लगा रही है बी जे पिपर देखे कल ही हाई कोट ने परिसीमन पर रोक लगा दिया है और इसका विकल्प जो है सासन प्रसातन इस तरफ पर ढूंड़ा जा रहा है लेकिन इसको लेकर भाजपा कॉंग्रेस में राजनीती सुरू हो गई भाजपा कहना है कि कॉंग्रेस जाती वाद से प ने भी आरोप लगाया कि राजनीती से प्रेरित होकर जो है वो भाजपा परिसीमन करा रही है परिसीमन को लेकर राजनीती तेज हो गई है और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप सुरू हो गया है लेकिन हाई कोट का इस्टे है और इसको लेकर हल ढूंडा जा रहा है क् आने वाले समय में जो है नगरी निकाय चुनाओं है तो इसको किस तरीक से करवाना है कई वार्डों का परीसिमन होना है जो प्रक्रिया सुरू हो गया था उसके लिए दावापत्ती भी आ गई थी तो तमाम प्रक्रियाओं के बीच है जो है हाई कोट का रोक है बड़ा फैसल जारी पिछले पास दिनों से शेहन में पानी की समस्या बनी हुई है दरसल इंटक विल में खरावी आने के कारण ये इस्तिती बनती हुए नजराई है निकम के सारे दावे फेल होती हुए नजरा रहे हैं करीब सतर प्रितिशत आबादी को पानी नहीं मिल पा रहा है पानी पालिक निगम के तमाम दावे खोकले साबित होते हुए नजरा रही हैं कई बार इंटक वेल में मरमत का काम होता है और इसके बाद पानी की जो सप्लाई होती उसको रूख दिया जाता है लेकिन इस बार पांच दिन से जादा का वक्त हो चुका है शेहर में पानी की समस्या बनी गूई है गरियबर में स्कूल की छट का प्लास्टर गिर गया पढ़ाई कर रहे छात्रों की बाल बाल जान बची छोड़ा ब्लॉक के चुरकी दादर प्रात्मे के स्कूल में यहाथ सा हुआ है करीब 56 कर चूके हैं इसकूल में पढ़ाई कर रहे थे 57 और इसी दोरान ये प्लास्टर गिर पड़ा तकरीबन आठ महिने पहले ही भवन की मरम्मत हुथी लगतार सीपेज का काम हो रहा था प्लास्टर का बड़ा हिस्सा कुल कर गिर गया और समय दते शिक्षक की सुखूत से सभी खात्रों को बाह निकालिया गया थेकेदार की काम पर भी सवाल वज़े से प्लास्टर कूल गया और गिर पड़ा कांकेर से बड़ी खबर करूख जहां कांकेर में ख्वेन हाथसा हुआ बर्गत का पेड रेलवेट ट्रैक पर गिर पड़ा इंजन के पहिये पट्री से उतर गए सभी यात्री सुरक्षित बताय जा रहे हैं दली राजहरा से बानु प्रतापूर जारी की फेन लगतार बारिश के कारण ये हाथसा होना बताया जा रहा है खबर कांकेर से है जहां पर कांकेर में ख्वेन हाथसा हुआ बर्गत का पेड़ रेलवेट ट्रैक पर गिर पड़ा इंजन के पहिये पट्री सुतर गए और सभी यात्री आन ता भी बल्रांपूर में वन विभाक की बड़ी कारवाई जहां लकडी तसकरी के खिलाफ कारवाई की गई है घर से बड़ी मात्रमें साल की लकडी भी जब्त की गई है ताथा पानिस्ठित आरूपे के घर से चोखट मिले हैं दो आरूपियों को गिरफतार किया गया एक कि गिरफतार कर लिए जा एक आरोपी लेकिन फरार बताया जा रहा है कि अ कि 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 बालोड़ा बजार में बांध तूट किया जी हां सिंगा विकास कंड में तूटा बांध जहां सार्थ पर पानी भर गया प्रिशासन ने अलर्ट जारी कर दिया है दरसल बांध तूब जानी क पास के लाकों में भर जाता है और उसकी चलते अलर्ट जारी किया गया है बांध तूट गया किस तरीकी के स्थितिया बनिस दौरान यह नदी नाले वुफान पर है और इसी के चलते हैं सिंगा विकास कंड के जो दर्चूरा इसी जो बांध है वो बांध अध्यदीक बारिस की वज़र से तूट गया तूटने के बाद देख सकते हैं वेक और वीडियो से साफ़तर पर दिखाए देरे कि लोग किस तरह से आ गया है और अभी पानी सरफ म्ने का नाम नेए कोकि बांध का पानी है जब तक कोई भी प्रसासन के अधिकारी वहाँ पर वहीं आते हैं प्रसासन भी अलर्ट जारी किया है क्योंकि बान का पानी है अभी बारिस चली रही है उपर से पानी आ रहा है इसके चलते ही जब तक इसकी सामाने हो जारी जब तक प्रसासन भी अलर्ट जारी किया गया लग कि नदियों के आसपास ना चाहिए तो यह तस्वीर अब आप एक बार देखे जब बांध की तूट जाने की वज़े से जो सिंगव विकास खंड आसपास के जो शेत्र है वहाँ पर पानी भर गया है जो छोटी नदिया है वो पूरी पानी से लबलब भर गई है और बहुत त पानी के पास आपको नहीं जाना है ताकि किसी भी तरीका को कोई जोखिम ना हूँ और उसके बावजूद आप देखेंगे कि जो एक पूल है या रप्ता है उसे पार करके या वहाँ पर खड़े होके लोग इस नजारे का आनन्द लेते हुए भी नज़रा रहे हैं अलानक नजारिक का आनंद लेते हुए नज़र आए हैं यह सीधी जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं यह बाद की तूटने के बाद जो पानी इलाके में फैल रहा है वो तस्वीर आप देख रहे हैं तो यह बीजापुर में बारिश में जंजीवन प्रभावित है कई गावों का जिला मुख्याले से संपर के कड़ गया है यहां नदी नालिवफान पर हैं वह इन नगर सेना के जवान बिमार लोगों को अस्पताल पहुंचाने में मदद कर रहे हैं जवानों ने प्रसूता और नवजात को पेधा कबवाली नदी पार कर अस्पताल पहुंचाया यह तस्वीर आप देखिए दरसल बारिश के मौसम में कई ग्रामी छेतरों में खासतोर पर ऐसी तस्वीरे सामने आती हैं जब नवजात बच्चों का रस्क्यू किया जाता है या फिर जो प्रसूता है उन्हें हॉस्पिचल पहुंचाया जाता है और ऐसे कुछ मामला यहा से कड़ी मश्यक्त करके जो बच्चा है उसे सुरक्षी तिस्थान पहुंचाया जा रहा है तस्वीर आपके सामने हैं बिलासपुर जिले में नदीनालिव फान पर हैं लगतार बारिश नदीनालिव फान पर हैं कलेक्टर अपनी शरण ने बाढ़ नियंतरन टीम समेट सभी अधिकारियों को अलर्ट जारी किया है तेज बारिश से जन जावीवन प्रभावित है प्रशासन ने बाढ़ से कि नदीनालिव फान पर ने कहीं भी जोकिम भरी सुख्यां पैदा हो जाती है कि शहरी शेत्रों में कहीं कहीं पे दो तिन घंटे के लिए जब ज़्यादा बारिश होती है तो जल भड़ा होता है बट उसको भी निकासी का काम नगर निगम के टीम करती है इसके साथ साथ अचानक से बाढ़ आती है या कुछ भी उसके लिए भी हमारा कंट्रोल रूम तैयार है और सभी जो हमारे से और तैसिल्दार है और नगर निगम शेत्र में नगर निगम कमिश्णर जोन कमिश्णर से सब को बताया गया है कि जो भी आप अधिस्ति अगर क्रियेट होती है अचानक से जो फ्लैश लड़ आती है तो उसको लेके पुरी त क्यारी रखें ऐसे सुरक्षित जगहों का बेची नंकन कर लिया गया जिले में और उनकी प्रॉपर कैम्प अगर लगाने की सिति आती है तो उसकी विवस्था भी हम